अब वो बोलती हैं, वो तो rjd के एंगल से बोल रही हैं, हमारे ख्याल से हम लोगों से बच्ची है, हम क्या बतावें उनके बारे में। वह अपने एमएलए को ये बताना चाहती है कि तुम लोग भागना नहीं, जो अगली सरकार हमारी बनेगी। इस एकदम हम लोग फ्लोर टेस्ट में शामिल रहेंगे और 12 तारीख को हम लोग दिखा देंगे कि हम लोग एनडीए में जितने साथी हैं सब एक मुश्त एक साथ हैं।
फ्लोर टेस्ट में सब लोग शामिल रहेंगे।
औपचारिक मुलाकात भी है, एक प्रोसेस भी है, क्योंकि ये बजट सेशन है और बिहार के विकास के लिए हमारे मुख्यमंत्री बराबर प्रयत्नशील रहते हैं। हमसे पूछ करके तो नहीं गए हैं ना, अब वो क्या मांग करेंगे, वहाँ क्या मिलेगा, इनकी बहुत बात चल रही है, आप जानते हैं। कर्पूरी ठाकुर को जो सम्मान मिला, ये नीतीश कुमार की मांगों में से एक मांग है। प्रजातंत्र और संविधान चलता है बहुमत से, मत के आधार पर, और अगर बहुमत जिनके पक्ष में नहीं है तो किसी पद पर नहीं रह सकते हैं।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं हूं आपके साथ संजीव सिंह। देखिए, बिहार में एनडीए की सरकार बन गई है, लेकिन राजनीतिक हलचल काफ़ी तेज है। 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट होना है, उससे पहले tejashwi yadav का जिस तरह से बयान आता है कि बिहार में खेल होना अभी बाकी है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस अपने विधायक को हैदराबाद शिफ्ट करते हैं, तो तमाम तरह के कयास से ये कयास लगाए जा रहे हैं कि बिहार में क्या वास्तव में खेल होना बाकी है। क्योंकि आज जो है सबसे बड़ी राजनीतिक भूचाल आई है कि lalu prasad yadav की जो बेटी है rohiniacharya, उन्होंने ट्वीट की है, उन्होंने अपने Facebook आईडी से भी पोस्ट की है कि jdu के 17 विधायक गायब हो गए हैं। क्या वास्तव में jdu के जो विधायक हैं 17 वो गायब हैं? तमाम मुद्दे पे हम बात करेंगे। jdu के विधायक हैं ललित नारायण मंडल जी, क्या आप लोग गायब हैं क्या?
हम आपके सामने हैं और हमारे जितने यहाँ पर इस फ्लैट में जितने लोग हैं, इस कैंपस में सब लोग उपस्थित हैं और मोबाइल से सबसे बात होती है। हमारा एक भी विधायक गायब नहीं है। हम लोग, हम लोग नीतीश कुमार के सिपाही हैं, जो ईमानदारी से नीतीश कुमार के साथ खड़े हैं।
लेकिन
45 में 45 हम लोग उनके साथ हैं, कहीं कोई हम लोगों में टूट नहीं है।
लेकिन rohiniacharya जी बोल रही 17 विधायक jdu के गायब हैं।
अब वो बोलती हैं, वो तो rjd के एंगल से बोल रही हैं, हमारे ख्याल से हम लोगों से बच्ची है, हम क्या बतावें उनके बारे में। वह अपने एमएलए को ये बताना चाहती है कि तुम लोग भागना नहीं, जो अगली सरकार हमारी बनेगी। बस यही संदेश देना चाहती है, नहीं तो और कुछ नहीं है। ना jdu में, ना भाजपा में, ना हम में कहीं कोई टूट नहीं है। हम लोग नीतीश कुमार के साथ, हम लोग एकदम एनडीए के साथ हैं, कहीं टूट फूट हम लोग में नहीं है।
वो ये भी कर रही है कि 4-5 विधायक से ही काम हो जाता है, लेकिन आधी jdu गायब है। साथ ही साथ वो ये भी कर रही है कि jdu, खास करके jdu के बारे में बोल रही है कि हमने तो बोला था कि खेल होगा, लेकिन इतना बड़ा खेल होगा ये पता नहीं है।
ये सब कल्पना की बात है, ये सब कहीं सच्चाई नहीं है। हम लोग तो रोज बात करते हैं अपने साथियों से, साथी विधायकों से बात करते हैं, जो पटना में उनसे बात करते हैं, जो क्षेत्र में उनसे बात करते हैं, सभी को नीतीश कुमार में पूरी आस्था है और नीतीश कुमार के एक इशारे पर हम लोग उनके पीछे कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं। इस एकदम हम लोग फ्लोर टेस्ट में शामिल रहेंगे और 12 तारीख को हम लोग दिखा देंगे कि हम लोग एनडीए में जितने साथी हैं सब एक मुश्त एक साथ हैं और सरकार अपना बहुमत साबित करेगी।
फ्लोर टेस्ट में सब लोग शामिल रहेंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी आज गए हैं प्रधानमंत्री से मिलने के लिए, क्या कुछ कुछ मांग को लेकर गए हैं या औपचारिक मुलाकात?
औपचारिक मुलाकात भी है, एक प्रोसेस भी है, क्योंकि ये बजट सेशन है और बिहार के विकास के लिए हमारे मुख्यमंत्री बराबर प्रयत्नशील रहते हैं और विकास के लिए अगर कुछ धन, अतिरिक्त धन की आवश्यकता होगी तो इसकी मांग प्रधानमंत्री से करना जायज है।
क्या विशेष राज्य के दर्जा की भी मांग कर सकते हैं?
हमसे पूछ करके तो नहीं गए हैं ना, अब वो क्या मांग करेंगे, वहाँ क्या मिलेगा, इनकी बहुत बात चल रही है, आप जानते हैं। कर्पूरी ठाकुर को जो सम्मान मिला, ये नीतीश कुमार की मांगों में से एक मांग है था।
जी।
और नीतीश कुमार तो बिहार की बात करते हैं, उनको परिवार से मतलब नहीं है, परिवार की बात परिवारवाद उन्हें करते, भ्रष्टाचार से बहुत दूर हैं, आप जानते हैं, केवल विकास की राजनीति करते हैं। इसलिए बिहार के विकास के लिए अगर वो एक मुख्यमंत्री अपने प्रधानमंत्री से मिलते हैं तो ये एक साधारण सी बात है, एक औपचारिक भेंट है, इसमें और कुछ बात नहीं है।
एक आखिरी सवाल रहेगा कि विधानसभा स्पीकर जो है वो उन्होंने साफ के इनका कह दिया है कि हम किसी भी सूरत में इस्तीफा नहीं देंगे।
देखिए, हमारे विधानसभा अध्यक्ष जो अभी वर्तमान है, सम्मानित व्यक्ति हैं, लेकिन हम उनके विरोध में कुछ नहीं बोलना चाहते, लेकिन आपको ये बात बताना चाहते हैं आपको कि प्रजातंत्र और संविधान चलता है बहुमत से, मत के आधार पर, और अगर बहुमत जिनके पक्ष में नहीं है तो किसी पद पर नहीं रह सकते हैं। ये तो समय पर साबित हो जाएगा। केवल यही होगा कि एक दिन का समय उसमें लगेगा, इसके सिवा और कुछ नहीं होगा। माने बहुमत हम लोग सरकार में करेंगे और हमारा नया अध्यक्ष का भी चुनाव होगा, हम लोग जिसको चाहेंगे हम उसको अध्यक्ष बनावेंगे, ये तय।
वो बोल रहे हैं कि अविश्वास प्रस्ताव के बारे में हमको आज ही पता चला है।
ऐसी बात नहीं है, आज कैसे पता चलेगा उनको। हमारे ख्याल से जैसा आप भी पता है, आपको भी है, मैसेज है, उनको बहुत पहले खबर दिया गया है। अब वो सब हम तो बताए कि जब तक हमारे विधानसभा अध्यक्ष हैं, अभी भी हमारे विधानसभा अध्यक्ष हैं, हम उनके खिलाफ नहीं बोल सकते हैं, लेकिन सब चीज़ चलता है प्रजातंत्र में, माने ये वोट की राजनीति है, जिसके पास अधिक मत होगा वही विधानसभा में सभापति होंगे और एनडीए का सभापति बनेगा। आप निश्चित रहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ बात कर रहे थे ललित नारायण मंडल जी, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट में हम सभी शामिल होंगे और एनडीए जो है फ्लोर टेस्ट में पास होगा। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि जो उनकी जो आ, बात कर रहे हैं, जो जो लोग जो वादा कर रहे हैं, लोग जो बोल रहे हैं कि बिहार में खेला होगा, तो कोई खेल नहीं होने वाला है, वो लोग सपना देखते ही रह जाएंगे। फिलहाल आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट में बताएं। इस पर में इतना ही, आगे खबर देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।